आईपीएल के चौदहवें सीजन के लिए बीसीसीआई ने रविवार को शेड्यूल की घोषणा कर दी है। इसी के साथ ही ये भी तय हो गया है कि आईपीएल 2021 का आयोजन भारत में ही किया जाएगा। करीब दो साल बाद देश में आयोजित होने जा रही इंडियन प्रीमियर लीग के लिए अहमदाबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, दिल्ली, मुंबई और कोलकाता का चयन किया गया है। और तो और इस बार के आईपीएल में राजस्थान, पंजाब और हैदराबाद में मुकाबले नहीं खेले जाएंगे। सभी मुकाबले सिर्फ छह शहरों में होंगे, जहां चेन्नई, मुंबई, कोलकाता और बेंगलुरु में 10-10 मैचेस की मेजबानी होगी और साथ ही में अहमदाबाद और दिल्ली में 8-8 मैच खेले जाएंगे। आईपीएल के इस सीजन की शुरुआत 9 अप्रैल से चेन्नई में होगी और फाइनल 30 मई को अहमदाबाद में खेला जाएगा। टूर्नामेंट में कुल 11 डबल हेडर यानी कि एक दिन में दो मुकाबले खेले जाएंगे। इनमें दोपहर के मुकाबले साढ़े तीन से शुरू होंगे, जबकि शाम के मैचेस साढ़े सात से खेले जाएंगे। देश के छह अलग अलग स्थानों पर बावन दिनों तक मुकाबले खेले जाएंगे। इस दौरान कुल छप्पन लीग मैच और प्लेऑफ फाइनल के चार मुकाबले होंगे। दिलचस्प ये रहेगा कि सभी टीम लीग स्टेज के मुकाबले सिर्फ चार स्थानों पर ही खेलेगी। आईपीएल 2021 में सबसे बड़ा बदलाव ये होगा कि टीम अपने घरेलू मैदान पर एक भी मुकाबला नहीं खेल पाएगी, यानी कि किसी भी टीम को घरेलू परिस्थितियों का फायदा नहीं मिलेगा। सभी मैच तटस्थ स्थानों पर खेले जाएंगे और कोई भी टीम अपने घर में मैच नहीं खेलेगी। सबसे बड़ी बात इस बार की ये आ रही है कि ये वाला टूर्नामेंट भी पिछले सीजन की तरह दर्शकों के बगैर खाली स्टेडियम में खेला जाएगा। यानी कि अभी तक ऐसा माना जा रहा था कि तेजी से फैलने वाली कोविड नाइन्टीन की दूसरी लहर के चलते सिर्फ मुंबई में ही होने वाले मुकाबले में दर्शकों को मैदान में जाने की इजाज़त नहीं होगी, लेकिन अब बीसीसीआई जल्द ही ये फैसला ले सकती है कि किसी भी मैदान पर दर्शकों को स्टेडियम में नहीं जाने दिया जाएगा। आईपीएल 2021 के पहले दिन यानी कि 9 अप्रैल को चेन्नई के चेपॉक स्टेडियम में गत विजेता मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम आमने-सामने होगी, यानी कि भारत के कप्तान और उप कप्तान के बीच पहली जंग जबरदस्त होने की उम्मीद है। ये मुकाबला शाम साढ़े सात से शुरू होगा।
अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ आसान। Brg News आपके मोबाइल स्क्रीन पर। आज ही Brg News की mobile app Google Play Store और ऐप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुड़े रहें।